केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि देश में अब तक एक करोड़ अस्सी लाख पाँच हजार पाँच सौ लोगों को कोविड के टीके लगाए जा चुके हैं। मंत्रालय के अनुसार देश में कोरोना संक्रमण से स्वस्थ होने की दर संतानवे प्रतिशत से अधिक हो गई है। अब तक कोविड के एक करोड़ आठ लाख उनचालीस हजार से अधिक मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। वहीं बीते 24 घंटों के दौरान 13,800 से अधिक मरीजों को स्वस्थ होने के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई, जबकि इस दौरान लगभग 16,000 नए मरीज मिले हैं। इसी के साथ देश में अब तक कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या एक करोड़ ग्यारह लाख तिहत्तर हजार को पार कर गई है। देश में इस समय सक्रिय मामलों की संख्या एक लाख छिहत्तर हजार तीन सौ उन्नीस है। इस बीच केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने आज पुणे के दीनानाथ मंगेशकर अस्पताल में कोरोना का टीका लगवाया। टीका लगवाने के बाद ट्वीट संदेश में श्री जावड़ेकर ने कहा कि टीकाकरण की प्रक्रिया आसान है और भारत में बनाए गए टीके सुरक्षित हैं। केंद्रीय मंत्री ने सभी नागरिकों से टीका लगवाने की अपील की। इधर Chhattisgarh में भी बुजुर्ग और गंभीर बीमारियों से पीड़ित मरीजों के लिए कोरोना टीकाकरण अभियान जारी है। परिवार के युवा सदस्य बुजुर्गों को टीका लगवाने ला रहे हैं। विशेष बात यह है कि कुछ बुजुर्ग व्हीलचेयर पर बैठकर टीकाकरण केंद्र में अपनी बारी का इंतजार करते देखे जा रहे हैं। इन बुजुर्गों को उम्मीद है कि टीकाकरण के बाद वे पहले की तरह ही सामान्य जिंदगी जी सकेंगे। साथ ही ये बुजुर्ग ये संदेश भी देना चाहते हैं कि अपनी बारी आने पर कोविड के टीके जरूर लगवाएं और इसे लेकर किसी भी तरह की भ्रम की स्थिति में नहीं रहें। टीकाकरण को लेकर बुजुर्गों में इतना उत्साह है कि वे टीका लगाते हुए सेल्फी भी खींच रहे हैं और अपने परिजनों को भेजकर उन्हें भी टीका लगाने के लिए प्रेरित।